गाउं खेडी गुलाम अली से कावर लेने गए 27 यूवकों की टीम में से तीन यूवक हरिद्वार गंगा में नहाते हुए डूब गए ये यूवक चंडी घाट पर नहा रहे थे जिस समय ये यूवक नहाने के लिए उतरे थे उस समय पानी का बहाव कम था अचानक बहाव तेज हो गया कुछ यूवक तो बहार निकल आए और तीन यूवक पानी के बहाव के साथ ही बह गए यूवकों के डूबे जाने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है जिसमें उनके साथ ही गंगा किनारे उन्हें ढूनने का प्रयास कर रहे हैं तीनों यूवकों की पहचान खेड़ी गुलाम अली निवासी 18 साल के राजिश पुत्र महिंद्र 18 साल के ही तरसेम पुत्र राजकुमार 18 साल के ही तुफान पुत्र जैवे निवासी गाव नहला जिला फतहबात की रूप में हुई है तुफान अपनी मामा के घर गाव खेड़ी गुलाम अली आया हुआ था और यही सेवयन ने यूवकों के साथ कावर लेने के लिए हरिद्वार गया था परिचन यूवकों की तलाश में हरिद्वार गय हुए हैं समाचार लिखे जाने तक यूवकों की कोई खबर नहीं लगी थी गाव खेड़ी गुलाम अली से कावर लेने गए 27 सीवकों की टीम में से तीन यूवक हरिद्वार गंगा में नहाते हुए डूब गए ये यूवक चंडी घाट पर नहा रहे थे जिस समय ये यूवक नहाने के लिए उतरे थे उस समय पानी का बहाव कम था अचानक बहाव तेज हो गया कुछ यूवक तो बहार निकल आए और तीन यूवक पानी के बहाव के साथ ही बह गए यूवकों के डूबे जाने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है जिसमें उनके साथ ही गंगा किनारे उन्हें ढूनने का प्रयास कर रहे हैं तीनों यूवकों की पहचान खेड़ी गुलाम अली निवासी 18 साल के राजिश पुत्र महिंद्र 18 साल के ही तरसेम पुत्र राजकुमार 18 साल के ही तुफान पुत्र जैवे निवासी गाव नहला जिला फतहबात की रूप में हुई है तुफान अपनी मामा के घर गाव खेड़ी गुलाम अली आया हुआ था और यही सेवयन ने यूवकों के साथ कावर लेने के लिए हरिद्वार गया था परिचन यूवकों की तलाश में हरिद्वार गय हुए हैं समचार लिखे जाने तक यूवकों की कोई खबर नहीं लगी थी कर दो कि अजया हुए है कर दो कि अजया हुए है कर दो कि यूवकों के लगए हुए है